Hello guys, welcome to Yess Technology. दोस्तों आज हम कुछ बात करने वाले हैं best phone under 50,000, जो कि आपको पता है कि मैं एक प्ले लिस्ट को एक कंप्लीट करने वाला हूं, जो कि है प्राइस रेंज की फ़ोन की प्लेलिस्ट। दोस्तों उसमें आपको फिफ्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी फाइव थाउजेंड तक वीडियो आपको मिल गई होगी। फिफ्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी फाइव थाउजेंड तक जो कोई भी फ़ोन है आपको सब कुछ उसका डिटेल्स आपको इन्हीं वीडियो में मिल जाएगी। तो यहाँ पर अभी इस वीडियो में हम रिकॉर्ड कर रहे हैं जो कि है अंडर फिफ्टी थाउजेंड कौन-कौन सी फ़ोन आपको अच्छा मिलेगी, क्या आपको ये बाय करना चाहिए और रीज़न क्या है बाय करने की और रीज़न क्या है बाय नहीं करने की, तो सब कुछ आज इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सा फ़ोन सही होगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं यार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि आ, हमारे लिए आपकी बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप अगर बेल आइकन को प्रेस करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जो भी हम वीडियो न्यू अपलोड करें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर पहली नंबर पे जो फ़ोन आ रहा है वो है vivo की एक्स सिक्सटी प्रो, जो कि अपने चाहिदे में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बहुत ज़्यादा इसका लिमिटेड एडिशन चल रही है। दोस्तों यहाँ पर आपको 6.5 इंच का H D full H D plus super AMOLED display मिलता है और दोस्तों यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। प्रोसेसर आपको यहाँ पर दोस्तों मिलता है स्नैपड्रैगन 870 की, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है, और रैम आपको मिलता है ट्वेल्व जी बी की और आपको स्टोरेज मिलता है टू फिफ्टी सिक्स जी बी की। और दोस्तों बात करते हैं कैमरा क्वालिटी के बारे में, तो कैमरा इसको मिला है 48 प्लस 13 प्लस 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, फ्रंट कैमरा में ये 32 मेगापिक्सल का कैमरा आपको देखने को मिलता है। बात करते हैं बैटरी क्वालिटी की, तो बैटरी में आपको 4200 एम एच का बैटरी देखने को मिलता है और दोस्तों ये 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। दोस्तों ये एंड्रॉयड 11 ओ एस पर बेस्ड है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। अभी बात करते हैं इसकी वेट की, तो 179 ग्राम में ये फ़ोन आपको देखने को मिल जाएगा। थिकनेस आपको मिलता है 7.6 एन एम का, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा बना देती है इसी Vivo X60 Pro को। दोस्तों अभी बात करते हैं रीज़न टू बाय के लिए, आप क्यों ये फ़ोन को खरीदेंगे। एक बात जो कि इसमें आपको एक्सीलेंट 120 हर्ट्ज डिस्प्ले मिलता है और दोस्तों यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है, स्नैपड्रैगन की प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी कैमरा क्वालिटी, तो कैमरा क्वालिटी आपको इसी प्राइस रेंज में अच्छा मिलता है और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे बात है।
तो ये तीन जो है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो कि मैं आपको बताया। अभी दोस्तों बात करेंगे reason to not buy it, क्यों हम इसको बाय नहीं करें। तो दोस्तों इसका आईपीएस रेटिंग नहीं है। आप अगर इसको फ़ोन को चला रहे हैं, अगर आपके हाथ से फिसल कर पानी में चला जाएगा तो कोई भी रेटिंग आपको ये फ़ोन के साथ देखने को नहीं मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट नहीं है। और दोस्तों यहाँ पर प्री इंस्टॉल ऐप्स भी आपको देखने को मिलता है, जो कि शायद मुझे लगता है कोई भी ऐसा इम्पोर्टेंट बात नहीं है। अगर आप चाहते हैं आईपीएस रेटिंग का फ़ोन वायरलेस सपोर्ट करे और प्री इंस्टॉल आप नहीं हो तो आपके लिए Vivo X60 Pro नहीं है। अगर आप ये तीन चीज़ नहीं चाहते तो आपके लिए Vivo X60 Pro आप ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऐसे ही कुछ फीचर्स मिलता है। चलते हैं सेकंड फ़ोन के तरफ। तो सेकंड फ़ोन आपको मिलता है I Q iQOO 7 Legend, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है। आप यहाँ पर स्क्रीन में यहाँ पर उसकी इमेजेस को देख सकते हैं। तो दोस्तों फ़ोन तो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर आपको 6.62 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर AMOLED display के साथ आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पर स्नैपड्रैगन 888 का आपको देखने को मिलता है प्रोसेसर। रैम आपको दोनों वेरिएंट में मिलता है, जो कि एट one twenty eight G B का, और यहाँ पर मिलता है एट वन ट्वेंटी एट नहीं एट और बारह जी बी का, आठ और बारह जी बी का आपको मिलता है रैम। और यहाँ पर स्टोरेज मिलता है वन ट्वेंटी एट और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का, दो वेरिएंट आता है दोनों स्टोरेज के साथ। दोस्तों यहाँ पर आपको बैटरी मिलता है फोर थाउजेंड एम एच का बैटरी, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पर आई क्यू ओ ओ ने प्रोवाइड की है 66 वाट की फास्ट चार्जिंग, जो कि इसलिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों अभी बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा में आपको देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, और यहाँ पर आपको रियर कैमरा में देखने को मिलता है 48 प्लस 13 प्लस 13 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप। और दोस्तों ये ओ एस बेस्ड है एंड्रॉयड 11 पे, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों बात करते हैं वेट के बारे में, तो ये बहुत ज़्यादा हैवी है 209.5 ग्राम का, और थिकनेस आपको देखने को मिलता है 8.7 mm का। अभी दोस्तों बात करते हैं रीज़न टू बाय, तो रीज़न टू बाय है इसकी स्टेरियो स्पीकर, और आपको डिस्प्ले भी सुपर एमोलेड मिलता है 6.62 इंच की। अब दोस्तों यहाँ पर परफॉर्मेंस भी आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर में आपको बहुत ज़्यादा अच्छा दिखता है। अब दोस्तों बात करते हैं reason to not buy it, तो दोस्तों यहाँ पर आपको बैटरी मिलता है फोर थाउजेंड एम एच का, पर एक प्लस पॉइंट है कि ये आपको 66 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है। अब दोस्तों बात करें इसकी सॉफ्टवेयर की, तो सॉफ्टवेयर में बहुत सारे बग आते हैं, शायद आगे आई क्यू ओ इसे ठीक कर दे और सभी बॉक्स को फिक्स कर सके, इसलिए हम बैठे हैं यहाँ पर, हम बात करेंगे उसके बारे में। तो दोस्तों बॉक्स फिक्सेस के कोई भी अपडेट अभी हमारे पास नहीं आई है, जब भी आएगी आपको वेबसाइट में अपडेट की दी जाएगी। तो यहाँ पर और एक फ़ोन निकल कर आता है जो कि है ये one plus nine. One plus nine में आपको मिलता है 6.55 इंच का डिस्प्ले और दोस्तों यहाँ पर सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसर सेम मिलता है जो कि आपको I Q O O seven pro में देखने को मिला था। यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का प्रोसेसर मिलता है, रैम आपको मिलता है सिर्फ एक, एक वेरिएंट जो कि एट जी बी और स्टोरेज मिलता है वन ट्वेंटी एट जी बी के साथ। अब दोस्तों बात करते हैं रियर कैमरा की, तो आपको forty eight plus fifty plus two mega pixel का आपको रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। अभी दोस्तों बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात करें बैटरी की और चार्जिंग सपोर्ट की, तो यहाँ पर आपको दोस्तों 4000 एम एच का बैटरी देखने को मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। और इंडिया में जो वेरिएंट आता है वहाँ पर आपको 4500 एम एच का देख-, बैटरी देखने को मिलता है। अब दोस्तों चार्जिंग तो दो वेरिएंट आता है, एक इंटरनेशनल वेरिएंट और एक इन, इन, इंडिया वेरिएंट, जो कि इंडिया में आपको देखने को मिलता है 65 वाट का फास्ट चार्जिंग और यहाँ पर 66 वाट का फास्ट चार्जिंग आपको इंटरनेशनल एडिशन में देखने को मिलता है। अभी दोस्तों बात करते हैं ओएस की, तो ये एंड्रॉयड 11 पे बेस्ड है। अब दोस्तों यहाँ पर वेट की बात करते हैं तो वेट इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है, 180 ग्राम का वेट आपको देखने को मिलता है। थिकनेस आपको मिलता है 8.1 एम एम का, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। अभी दोस्तों बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में एंड में। आ, शायद मैं आपको एक रिफ्लेक्ट भी दे सकूं लास्ट में, मैं कोशिश करूंगा वीडियो एडिटिंग के समय। तो रीज़न टू बाय इसकी बात करेंगे, क्यों आप इसको खरीदें। तो इसमें आपको गुड डिस्प्ले मिलता है, सुपर फास्ट चार्जिंग 65 वाट का मिलता है इंडिया एडिशन में, इंटरनेशनल एडिशन में 66 वाट का मिलता है। और दोस्तों इसकी कैमरा भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव्ड है, गुड कैमरा 48 प्लस 50, जो कि सुनने में अच्छा लगता है तो देखने में कितना ज़्यादा अच्छा है आप सोच सकते हैं। अब दोस्तों बात करें अवॉइड क्यों करें इस फ़ोन को ख़रीदने में। दोस्तों इसमें वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट नहीं मिलता, आ, आपको टेलीफोटो कैमरा के फीचर्स नहीं मिलता और दोस्तों यहाँ पर एवरेज बैटरी लाइफ मिलती है। यहाँ पर एवरेज बैटरी लाइफ के साथ इतना ज़्यादा अच्छा अच्छा यहाँ पर चार्जर मिल जाता है, तो और क्या इसके अवॉइड हो सकती है। 66 वाट का इंटरनेशनल एडिशन में आपको मिलता है फास्ट चार्जिंग।
तो और क्या चाहिए, यहाँ पर 4000 का 3000 एम एच बैटरी में भी अच्छा होगा। ये कोई भी अवॉइड करने के लिए बात नहीं है, मैं सिर्फ आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ। अभी दोस्तों बात करते हैं और एक फ़ोन के बारे में जो कि है Redmi Mi 11X Pro, जो कि आप जानते हैं कि ये फ़ोन लॉन्च होने वाली है बहुत ही जल्दी। दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्प्ले मिलता है 6.67 इंच का डिस्प्ले। अब दोस्तों यहाँ पर फुल एच डी प्लस display के साथ आपको सुपर एमोलेड भी देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का प्रोसेसर देखने को मिलता है, रैम आपको यहाँ पर एट जी बी का एक वेरिएंट मिलता है। और दोस्तों स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो आप सोच रहे होंगे कि एट जी बी के साथ one twenty eight G B मिलता होगा, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपको to fifty six G B का स्टोरेज देखने को मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पर रियर कैमरे के बात बात करें तो 108 मेगापिक्सल का रियर कैमरा आपको देखने को मिलता है, उसके साथ एट प्लस फाइव मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है जो कि ट्रिपल कैमरा है। फ्रंट में आपको 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको four five two zero M H का बैटरी देखने को मिलता है। चार्जिंग के बात करें तो 33 वाट का चार्जिंग देखने को मिलता है, जो कि मुझे लगता है इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। Four five two zero M H battery हम सोच सकते हैं कि सिक्सटी सिक्स वाट के साथ भी इसको अच्छा नहीं माना जाता। अभी दोस्तों यहाँ पर 33 वाट का चार्जिंग अगर ये देगा तो क्या कुछ करेगा, मुझे कोई भी इनका फ्यूचर नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे रीज़न टू बाय, उससे पहले हम बात करेंगे इसके वेट और थिकनेस के बारे में। दोस्तों यहाँ पर वेट आपको मिलता है 196 ग्राम, जो कि एज यूजुअल है। तो यहाँ पर आपको थिकनेस मिलता है 7.8 एम एम का, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। अभी दोस्तों बात करते हैं रीज़न टू बाय की, तो यहाँ पर अग्रेसिव प्राइस है, इसकी प्राइस इससे बहुत ज़्यादा कम है। और दोस्तों यहाँ पर ई फोर एमोलेड पैनल आपको देखने को मिलता है और कैमरा बहुत ज़्यादा अच्छा है क्योंकि 108 मेगापिक्सल का कैमरा आपको देखने को मिलता है। अभी दोस्तों बात करेंगे क्यों इसको नहीं खरीदा जाए। तो यहाँ पर इसी प्राइस रेंज में आपको फास्ट चार्जिंग नहीं मिलता, जो कि आप सोच सकते हैं कि 4520 में एम, ट्वेंटी एम एच में बैटरी के साथ आपको 33 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है, जो कि दरअसल भी फास्ट नहीं है। यहाँ पर आपको M I U I needs some work, तो यहाँ पर M I U I needs some work means यहाँ पर एम आई यू आई को वही ही रखा गया है जो कि पिछले साल भी था, इसको डेवलप्ड नहीं किया गया है, वही बिग बग को वही बग है, कोई भी बग को फिक्स नहीं करा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर और एक फ़ोन के बारे में बात करें जो कि है samsung की गैलेक्सी S twenty F E five G edition. दोस्तों हम जानते हैं कि हमने एक वीडियो डाली थी हमारी यूट्यूब चैनल पर जो कि है एस ट्वेंटी एफ ई, जो कि करीब बात करते हैं दो या तीन महीने से पहले इसकी 5G addition reunite होकर आया है, तो उसके बारे में बात करें। दोस्तों यहाँ पर सेम 6.7 इंच का डिस्प्ले मिलता है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है फुल एचडी के साथ। और दोस्तों 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। प्रोसेसर आपको स्नैपड्रैगन 865 का प्रोसेसर, एट जीबी का एक वेरिएंट, एट जीबी के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज। और दोस्तों कैमरा भी पूरी सेम है, twelve plus eight plus twelve megapixel जो कि रियर कैमरा है। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। अभी दोस्तों बात कर दे साढ़े चार हज़ार की बैटरी आपको देखने को मिलता है। और दोस्तों बात करें चार्जिंग की, तो आपको 25 वाट का चार्जिंग देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम है। 33 वाट तो ज़्यादा थी, पर 25 वाट बहुत ज़्यादा कम होता है इसी प्राइस रेंज में। अभी दोस्तों एंड्रॉयड 11 आपको यहाँ पर सपोर्ट मिलता है जो कि अच्छा है। अभी दोस्तों 190 ग्राम का वेट देखने को मिलता है, थिकनेस आपको मिलता है 8.4 mm का थिकनेस। अब दोस्तों बात करें रीजन कि क्यों इसको खरीद दिया जाए, यहाँ पर आपको कैमरा अच्छा मिलता है, I P six eight का रेटिंग अच्छा मिलता है और दोस्तों यहाँ पर परफॉर्मेंस भी अच्छा मिलता है, डिस्प्ले भी आपको सुपर एमोलेड और यहाँ पर अल्ट्रा एच डी डिस्प्ले भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। पर एक बात है, अल्ट्रा एच डी डिस्प्ले में अगर आप ये फ़ोन को चलाएंगे तो आपकी बैटरी लाइफ बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो, हो, इंक्रीज हो जाएगी और ये थोड़ी दिन के बाद आपकी बैटरी को ड्रेन कर दिया जाएगा। ड्रेन करने के बाद आपकी बैटरी का पावर कम जाएगा, इसलिए आप अल्ट्रा एच डी डिस्प्ले आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसमें सिर्फ फुल एच डी डिस्प्ले आप यूज़ कर सकते हैं। और बस अब दोस्तों बात करें इसको क्यों नहीं खरीदा जाए, दोस्तों यहाँ पर स्लो चार्जिंग मिलता है, जो कि आप समझ सकते हैं कि 4500 एम एच का बैटरी में आपको 25 वाट का चार्जर देखने को मिलता है, जो कि मुझे दरस ज़रा भी अच्छा नहीं लगा। तो यहाँ पर आपको एवरेज बैटरी लाइफ मिलता है, जो कि ये एज यूजुअल मिलता है, एज यूजुअल कोई भी यहाँ पर डिफरेंस नहीं देखने को मिलता है। एस ट्वेंटी प्लस में थोड़ा इम्प्रूव्ड बैटरी हो सकता है, पर एस ट्वेंटी एफ ई में आपको ये कुछ भी नहीं देखने को मिलता। तो ये ज़्यादा इसकी माइनस पॉइंट बन सकती है फ्यूचर में या अभी भी बन रही होगी। तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं आसूस की रॉग फोन 5। ये एक बेस्ट गेमिंग फ़ोन है। मैं आपको f62 की वीडियो में भी बताया था और अभी भी बता रहा हूँ, ये बेस्ट गेमिंग फ़ोन है। तो ये इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। डिस्प्ले आपको मिलता है 6.78 इंच की, full H D plus super AMOLED display मिलता है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। अ, अभी जो भी फ़ोन हमने यहाँ पर आ, करी है रिव्यू, आपको देखने को मिलता होगा कि 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सभी फ़ोन में आपको देखने को मिलता है, पर यहाँ पर आपको 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। अभी दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं प्रोसेसर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का। और दोस्तों रैम इसका मिलता है एट जी बी, स्टोरेज मिलता है one twenty eight G B, real rear camera मिलता है आपको sixty four plus thirteen plus five megapixel का। और दोस्तों बात करें फ्रंट कैमरा की तो 24 मेगापिक्सल का कैमरा आपको देखने को मिलता है। बैटरी आपको मिलता है सिक्स थाउजेंड एम एच का। और दोस्तों चार्जिंग भी आपको मिलता है 30 वाट का, बॉक्स के साथ आपको 30 वाट का मिलता है। पर आप चाहें तो आ, मार्केट में से 65 वाट का आप चार्जर खरीद सकते हैं और ये 65 वाट का चार्जर सपोर्ट करता है। और दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इसकी ओएस की, तो ये एंड्रॉयड 11 पर बेस्ड है। 242 ग्राम है इसकी वेट, जो कि बहुत ज़्यादा है। ये बहुत ज़्यादा हैवी हो जा रही है। जो कि मेरी फ़ोन है f62, उसका वेट है कुछ 220 ग्राम का, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा वेट लगता है। और यहाँ पर 242 ग्राम उससे डबल हो जा रही है, तो डबल से भी ज़्यादा है, तो यहाँ पर ये एक माइनस पॉइंट बन सकता है। तो यहाँ पर थिकनेस के बारे में बात करें जो कि है 10.3 mm की, जो कि अभी के फ़ोन में से बहुत ज़्यादा है। अभी दोस्तों बात करें इसकी रीज़न टू बाय की, तो यहाँ पर आपको रिमार्केबल परफॉर्मेंस अच्छा मिलता है, इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों यहाँ पर डिस्प्ले अच्छा मिलता है, स्पीकर स्टेरियो अच्छा मिलता है, सब कुछ गेमिंग के लिए आपको फुल पैकेज देखने को मिलता है इसी रॉग फोन 5 में। यहाँ पर बात कर दें क्यों इसको नहीं खरीदा जाए, दोस्तों इतना पैसा देने के बाद हम यहाँ पर 30 वाट का चार्जर पाते हैं और फ़ोन सपोर्ट करता है 65 वाट का चार्जर। तो अगर इतना पैसा दे और मार्केट में से ख़रीदे 65 वाट का चार्जर अपने पैसे से, उसके चार्ज लगेंगे, तो ये आपको कैसा लगेगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ये कैसा लगेगा आपको। तो ये थोड़ा माइनस पॉइंट बन जाता है। और इसकी और एक डिसएडवांटेज के बारे में बात करें, ये बहुत ज़्यादा वेट होने के कारण ये थोड़ा बल्कि लगता है। तो मुझे ज़रा सा भी ये अंदाज़ नहीं था कि ये इतना ज़्यादा बल्कि होगा। आ, मैंने कभी भी ये फ़ोन को यूज़ नहीं किया है तो मुझे कैसे पता चलेगा। यहाँ पर आपको स्टील नो फोटो लेंस देखने को मिलता है, जो कि टेलीफोटो लेंस आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलता। इतने ज़्यादा पैसा देंगे तो इतना पैसे देने के बाद आपको अगर ये सब कुछ नहीं मिले तो आप क्या कुछ देखेंगे। तो यहाँ पर आपको और एक फ़ोन के बारे में हम अभी बात करेंगे, जो कि आता है हमारी लास्ट फ़ोन एप्पल की आईफोन 11 अगर आप चाहते हैं इसी 50,000 के नीचे से प्राइस रेंज में कोई एप्पल की फ़ोन ले तो आईफोन 11 आप कंसिडर कर सकते हैं। आईफोन 11 आपको मिलता है 6.1 इंच का एलसीडी डिस्प्ले, चिपसेट आपको मिलता है एप्पल ए थर्टीन बायोनिक का प्रोसेसर और दोस्तों यहाँ पर कैमरा मिलता है 12 प्लस ट्वेल्व मेगापिक्सल का। फ्रंट में आपको देखने को मिलता है 12 मेगापिक्सल का। बैटरी आपको देखने को मिलता है 3110 एम एच का और दोस्तों यहाँ पर चार्जिंग मिलता है 18 वाट का, जो कि आप जानते हैं एप्पल की बैटरी 3000 भी हो वो एंड्रॉयड से बहुत ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एप्पल की जो प्रोसेसर है, एप्पल की जो क्वालिटी है वो कभी भी एंड्रॉयड उसको नहीं टाल सकता, क्योंकि एंड्रॉयड एंड्रॉयड एप्पल के नीचे है, एप्पल के ऊपर नहीं, जो कि आप अभी भी जानते हैं। दोस्तों यहाँ पर चार्जिंग 18 वाट के साथ आपको ओएस मिलता है iOS 14.2, वेट मिलता है 194 ग्राम और थिकनेस मिलता है 83 एम, 8.3 एम एम का, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों बात करते हैं इसको आ, क्यों ख़रीदें और बाद में बात करेंगे क्यों नहीं ख़रीदें। आ, क्यों ख़रीदें इसके बाद आता है जो कि है परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस के लिए इसको ख़रीदना चाहिए, इसका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों यहाँ पर सॉफ्टवेयर की इंटीग्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छा है, एक लाइक तो बनता है एप्पल की सॉफ्टवेयर इंटीग्रेशन के वजह से। यहाँ पर आपको मिलता है रिलायबल कैमरा 12 मेगापिक्सल है और 12 मेगापिक्सल है, पर कैमरा आता है 108 मेगापिक्सल भी से अच्छा। ये आपको एक नोट करना चाहिए एप्पल की, ये एक बात मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर रीज़न टू अवॉइड it, क्यों आप इसको नहीं खरीदें, क्यों आप इसी प्राइस लिस्ट में एप्पल को ये फ़ोन को नहीं खरीदें, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा सिक्सटी बहुत ज़्यादा ये बल्कि दिखता है, क्योंकि यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलता है। ज़्यादातर हमें इसी प्राइस रेंज में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है, जो कि मैं आपको बताया था। और दोस्तों एक बात है जो कि है ये बहुत ज़्यादा छोटा लगता है, 6.1 इंच का एलसीडी डिस्प्ले जो कि बहुत ज़्यादा छोटा लगता है। और आईफोन 11, आईफोन 12 का ज़माना चल रहा है, तो आईफोन 11 कौन खरीदेगा अभी 2021 में? तो आप चाहें तो आईफोन 12 मिनी को कंसिडर कर सकते हैं। सेम कुछ है, सब कुछ सेम है, सिर्फ डिस्प्ले में थोड़ा कुछ अपडेट आने वाला है, सब कुछ सेम है। और ये थी कुछ आज की वीडियो, और आपको मैं जो बताया ये थी कुछ आज की वीडियो। आप बताएंगे अपने इच्छा से अपनी कमेंट बॉक्स में कि आपको इन्हीं फ़ोन में से कौन सा फ़ोन आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और कौन सी फ़ोन आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, आप इनमें से कौन सी फ़ोन को ख़रीदने के लिए प्लान बना रहे हैं मुझे बताएंगे, कमेंट में बताएंगे। कमेंट में बताने के बाद आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। अगर आप इन्हीं में से कोई फ़ोन की कोई भी डाउट हो या फिर कोई नॉलेजेबल डाउट हो, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं मेरे वेबसाइट से, या फिर आप मुझे डीएम भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम में। मैं आपको 24 आवर्स के अंदर मैं या फिर मेरे असिस्टेंट आपको रिप्लाई कर देंगे। दोस्तों देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों आप इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम में बहुत ज़्यादा प्यार दिखाते हैं। Yess Technology की Yess Technology की इंस्टाग्राम हैंडल में आप बहुत ज़्यादा प्यार दिखाते हैं, लाइक्स भी करते हैं, सब कुछ फ़ोटोज़ को, सब कुछ वीडियोज़ को देखते हैं, सब कुछ इंस्पायर करते हैं मुझे। और दोस्तों यहाँ पर यूट्यूब में भी आप बहुत ज़्यादा प्यार दिखा रहे हैं। मुझे लगता है मैं जो मई 2020 जो शुरू किया, मुझे ऐसा कुछ रिस्पॉन्स आगे से नहीं मिलता था, पर अभी मैंने जो मई फोर से मई फोर ट्वेंटी ट्वेंटी वन से जो शुरू किया उसमें बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिलता है। Thank you guys, love you so much. आप ऐसा ही प्यार बनाए रखें और हम आगे बढ़ते जाएंगे। Three four three sixty four subscriber हुए हैं, थ्री सिक्सटी फोर से लेकर हम मिलियन मिलियन सब्सक्राइबर को भी वहाँ पर पार लगा देंगे। तो चलिए आप चूज़ करिए आपकी पसंदीदा फ़ोन और मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे। तो thanks for watching, love you so much, stay safe, stay home.